इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं udyam registration के नए प्रोसेस के बारे में इन 2024 क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की आपको रिक्वायरमेंट रहती है। स्टेप बाय स्टेप पूरा लाइव प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको अपना सर्टिफिकेट यहाँ पे बनाना है और गवर्नमेंट उसके ऊपर क्या क्या बेनिफिट्स आपको प्रोवाइड करती है। तो प्लीज पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप लोग कोई भी कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं या इस सर्टिफिकेट के प्रैक्टिकल बेनिफिट्स जानना चाहते हैं तो इस ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं, link in the description box. तो देखिए, अगर मैं पहले बात करूं कि उद्यम आखिर होता क्या और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं इसके लिए, तो उद्यम बेसिकली एक सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट होता है, यानी कोई भी गवर्नमेंट ऑफिसर की आपको अप्रूवल की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है। आपके पास में सिर्फ आधार नंबर होना चाहिए और पैन कार्ड नंबर होना चाहिए। कोई भी कहीं पे भी डॉक्यूमेंट वगैरह जो है अपलोड भी नहीं करना, सिर्फ आपके पास में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, उसी के बेस पे आपका सर्टिफिकेट बन जाता है। साथ में यहाँ पे गवर्नमेंट के बहुत सारे यहाँ पे आपको बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे मुद्रा लोन हो गया, पीएमजीपी लोन हो गया विदाउट कोलेटरल सिक्योरिटी, और कंसेशन और सब्सिडी मिलती है। वैसे इसके ऊपर डिटेल वीडियो मेरा बना हुआ है, link in the description box. तो चलिए गाइस, यहाँ पे मैं आपको लाइव प्रोसेस दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपको उद्यम के इस होम पेज के ऊपर जाना पड़ेगा, link in the description box. पहला ऑप्शन यहाँ पे उनके लिए जो कि फर्स्ट टाइम यहाँ पे उद्यम के लिए अप्लाई कर रहे हैं। सेकंड ऑप्शन उनके लिए जिनके पास पहले उद्योग आधार हुआ करता था और उसको आप कन्वर्ट करना चाहते हैं उद्यम के अंदर, तो भाई उसके ऊपर भी मेरा पूरा डिटेल वीडियो जो है माइग्रेशन का ऑलरेडी यहाँ पे क्रिएट हो रखा है, link in the description box. तो चलिए यहाँ पे मैं फ्रेश रजिस्ट्रेशन बताता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। अब गाइस यहाँ पे आपसे दो चीजें मांगी जाती है, आपका आधार नंबर और नेम ऑफ the entrepreneur. जी हाँ, तो अगर आप एक प्रोप्राइटर है तो यहाँ पे आपका पर्सनल आधार नंबर आएगा और आपका एग्जैक्ट जो आधार कार्ड के अंदर नाम डला हुआ है उसी में सीक्वेंस के अंदर आपको यहाँ पे इंसर्ट करना है। यानी कि अगर पहले आपके आधार कार्ड में लास्ट नेम है तो भाई हमेशा लास्ट नेम को पहले रखिएगा। उसके बाद में गाइस सिंपली यहाँ पे आपको वैलिडेट कराना पड़ेगा। तो आपके आधार नंबर से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उसके ऊपर एक ओटीपी जाएगा और उसको आपको वेरीफाई कराना है। जैसे गाइस यहाँ पे ये वैलिडेट हो जाता है उसके बाद में आपसे आपका पैन कार्ड नंबर मांगा जाएगा और टाइप ऑफ the organisation पूछा जाएगा। तो अगर आप एक प्रोप्राइटर है तो सिंपली यहाँ पे आपको प्रोप्राइटर चूज करना है। पार्टनरशिप, एलएलपी और प्राइवेट कंपनी के केस में आपको ध्यान रखिएगा, कंपनी का जो पैन कार्ड या फर्म का जो पैन कार्ड होता है वो आपको यहाँ पे इंसर्ट करना है। तो गाइस सिंपली आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालने के बाद में पैन को भी एक बार जो है वैलिडेट यहाँ पे करवाना पड़ेगा। तो गाइस जैसे आपका पैन यहाँ पे सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाता है उसके बाद में आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जीएसटी कई लोग बोलते हैं कि चाहिए होता है, लेकिन गवर्नमेंट ने अलग से एक नोटिफिकेशन निकाली थी, अगर आप प्रोप्राइटरशिप फर्म वगैरह चला रहे हैं तो भाई जीएसटी की रिक्वायरमेंट नहीं है इनिशियली, मतलब अगर आपके पास में है तो बहुत बढ़िया है, वरना ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बाद गाइस ये पूछेगा कि आपने प्रीवियस ईयर में आईटीआर फाइल की है। वैसे तो ये बाय डिफॉल्ट येस और नो के अंदर जवाब दे देगा क्योंकि आपके पैन कार्ड से डेटा फैच हो जाता है। फिर उसके बाद मैं जैसे बताया था कि अगर आपके पास जीएसटी है तो आप यस कर सकते हैं, वरना इसको आप सिंपली नो रहने दीजिएगा। उसके बाद में गाइस नीचे नेम ऑफ the entrepreneur आएगा, तो जो आपने अपने आधार कार्ड में नाम डाला था एग्जैक्ट वही नाम आने वाला है।
फिर सिंपली अपना मोबाइल नंबर डाल दो और अपना ईमेल आईडी डाल दो। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपको एक कैटेगराइजेशन ऑफ ऑनरशिप दिखाएगा, तो इसमें आपको सिंपली जो एट पॉइंट है उसमें आपको अपनी सोशल जो है कैटेगरी डालनी पड़ती है। तो जैसे जर्नल हो गया, ओबीसी, जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद में गाइस सिंपली आपका जेंडर होगा, फिर उसके बाद में आप डिसेबल पर्सन है कि नहीं है तो यस और नो के अंदर आपको जवाब देना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आता है नेम ऑफ the enterprise, तो अगर आप प्रोप्राइटर है तो आप अपनी फर्म का नाम कुछ भी रख सकते हैं, तो वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। इसके बाद में गाइस यहाँ पे प्लांट और यूनिट का नाम आएगा। तो देखिए अगर आपकी फर्म का नाम एक है लेकिन अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हो और आपके अलग अलग प्लांट है तो यहाँ पे आप मल्टीपल प्लांट्स को भी ऐड करा सकते हैं और सबका एड्रेस भी यहाँ पे अगर डिफरेंट है तो वो भी आप डाल सकते हैं। बाकी अगर ऐसा कुछ भी नहीं है तो जो भी आपका फर्म का नाम था एग्जैक्ट आपको प्लांट नेम में भी वही डालना है। उसके बाद में जैसे यहाँ पे आपकी यूनिट जो है ऐड हो जाती है तो ट्वेल्थ नंबर के ऊपर लोकेशन ऑफ the plant आता है। तो पहले यहाँ पे आपको यूनिट सेलेक्ट करनी है क्योंकि ऊपर आपने ऑलरेडी ऐड कर रखी है। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना, आपको सिंपली इस यूनिट का एड्रेस डालना है, यानी कि अपना रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस हो गया। तो plot number, name of the premises, कौन सा रोड, सिटी, डिस्ट्रिक्ट वगैरह, पिन कोड वगैरह, स्टेट वगैरह, तो ये नॉर्मल सी चीजें आपको इंसर्ट करनी। उसके बाद में आता है आपको official address of the enterprise. तो जो प्लांट का एड्रेस था अगर वो सेम ही एड्रेस है तो वही एड्रेस यहाँ पे आपको इंसर्ट करना है। बाकी अगर आपकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट यहाँ पे अलग किसी अलग लोकेशन के ऊपर है, आपका रजिस्टर किसी अलग लोकेशन के ऊपर है, तो यहाँ पे ऑफिशियल एड्रेस में आपको अपना रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस डालना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड ये दो कॉलम्स आने वाले हैं और साइड में आपको गेट लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड का ऑप्शन दिखने वाला है। तो इस बटन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। तो आपने जो रजिस्टर ऑफिस डाला हुआ है उसके आपको कोऑर्डिनेट्स डालने पड़ेंगे। तो गाइस यहाँ पे मैप के अंदर क्या करना है, आपको अपनी लोकेशन को यहाँ पे फाइंड आउट करना पड़ेगा और जहां पे भी आप पिन करेंगे तो आप देख सकते हैं वहां के कोऑर्डिनेट्स आपको सिंपली तरीके से यहाँ पे ऑटो फैच हो जाएंगे। अब गाइस आपको कुछ नहीं करना, ओके बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे आ चुके हैं। इसके बाद में गाइस अगर आपके पास कोई प्रीवियस यहाँ पे उद्योग आधार नंबर वगैरह था तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, वरना इसको आप सिंपली not applicable रहने दीजिएगा। इसके बाद में गाइस यहाँ पे आपका स्टेटस ऑफ the enterprise आता है, जिसके अंदर आपको अपनी डेट डालनी पड़ती है। यहाँ पे आपको अपनी रजिस्ट्रेशन डेट डालनी पड़ती है। तो यहाँ पे आप अपनी कोई भी पास की डेट भी वगैरह भी जो है इंसर्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिएगा आप कोई भी करंट या फिर फ्यूचर की डेट को यहाँ पे इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, तो कोई ना कोई आपको पास ड्यू डेट यहाँ पे डालनी पड़ेगी। मतलब जिस दिन आप सर्टिफिकेट बना रहे हैं वो वाली डेट और उसके आगे वाली डेट नहीं डाल पाएंगे, कोई ना कोई आपको पहले वाली डेट यहाँ पे सेलेक्ट करनी पड़ेगी। उसके बाद में यह पूछेगा कि आपका प्रोडक्शन स्टार्ट हो चुका है, बिजनेस स्टार्ट हो चुका है, तो आपको यस और नो के अंदर जवाब देना है और कब से स्टार्ट हुआ है वो आपको डेट बतानी है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपसे अपनी बैंक डिटेल्स पूछेगा, तो आपके पास में करंट अकाउंट है तो आप करंट अकाउंट का बैंक नंबर और आईएफएससी कोड डाल सकते हैं, वरना आप अपना सेविंग अकाउंट का भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आता है मेजर एक्टिविटी ऑफ यूनिट। तो देखिए अगर आप एक मैन्युफैक्चरिंग या ट्रेडिंग कर रहे हैं तो उसके केस में आपको ये फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है मैन्युफैक्चरिंग का।
अगर स्पेशली आप केवल सर्विस दे रहे हैं तो आपको ये सेकंड वाला सेलेक्ट करना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आते हैं एनआईसी कोड। तो एनआईसी कोड आपको चूज आउट करने पड़ते हैं। इसके ऊपर भाई मेरा पूरा डेडिकेट वीडियो बना हुआ है। एनआईसी कोड टोटली डिपेंड करते हैं कि आप किस टाइप का बिजनेस कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल अगर आप लीगल सर्विसेज में डील करते हैं तो जैसे आप दो से तीन वर्ड डालेंगे ये ऑटोमेटिकली आपको फैच कर देगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिकली ड्रॉप डाउन आ चुका है जिसके अंदर आपको सिंपली जो है सेलेक्ट करना होता है। जैसे यहाँ पे मैंने एक एक्टिविटी को ऐड करा दिया, ऐसे आप मल्टीपल एक्टिविटीज को भी ऐड करा सकते हैं। और अगर आप मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेनिंग और सर्विस भी कर रहे हैं तो आप यहाँ पे मल्टीपल एक्टिविटीज को भी ऐड करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आता है guys number of the person employed, तो जिसके अंदर आपको खुद को इंक्लूड करके आपकी कंपनी में, फर्म में कितने लोग काम कर रहे हैं, कितने मेल है, कितने फीमेल है, उसकी आपको डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करनी है। फिर गाइस नेक्स्ट आता है आपका investment in plant and machinery, जिसके बेसिस पे आपकी जो है फर्म है वो डिसाइड करती है कि आप माइक्रो है, मीडियम है या फिर कोई लार्ज स्केल की एंटरप्राइज है। तो यहाँ पे अगर आपके पास में ऐसा कोई भी डेटा नहीं है तो सभी के अंदर आप जीरो डाल सकते हैं। उसके बाद में गाइस यहाँ पे कई सारे आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे कि आप जो है गवर्नमेंट का जो टेंडरिंग का प्रोसेस होता है जैम पोर्टल, क्या उसके ऊपर भी आप रजिस्टर होना चाहते हैं, तो आपको सिंपली यस और नो के अंदर यहाँ पे जवाब देना है। ऐसे इनवॉइस डिस्काउंटिंग का पोर्टल है गवर्नमेंट का, उसके ऊपर आप रजिस्टर होना चाहते हैं। फिर उसके बाद में एनसीएस का एक पोर्टल है, उसके ऊपर आप रजिस्टर होना चाहते हैं। क्या आपको फ्री डोमेन और बिजनेस ईमेल आईडी चाहिए, तो आपको यस और नो के अंदर जवाब देना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे नीचे सिंपली जो है आपको अपना जो है डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंटर यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। तो ऊपर आपने जो एड्रेस वगैरह फिलअप किया है उसी के अकॉर्डिंग ये सारी चीजें आ जाती है। अब गाइस लास्ट में जैसे आप यहाँ पे कैप्चा कोड अपना ओटीपी डाल के जो है सबमिट करेंगे एप्लीकेशन को, तो ऊपर आपको मैसेज दिख जाएगा your Udyam registration has been successfully submitted and your Udyam registration number, जिसके अंदर आपका उद्यम नंबर होता है। तो गाइस जैसे आप यहाँ पे ओके बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप की स्क्रीन दिखेगी जहां पे आपको अपना udyam registration नंबर दिखेगा और ऊपर जो है आपको ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट का भी और प्रिंट सर्टिफिकेट का भी। इसके अलावा गाइस अगर आपको सर्टिफिकेट को कभी भी लाइफ के अंदर प्रिंट करना है, मतलब कभी खो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे आपको प्रिंट उद्यम सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके अंदर सिंपली आपको अपना udyam registration नंबर और आपको अपना मोबाइल नंबर डालना पड़ता है। और यहाँ पे भाई जैसे एक बार आप लॉगिन कर लेते हैं, अगर आप कोई भी चीज यहाँ पे एडिट भी करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एडिट का ऑप्शन भी मिल जाएगा, साथ में यहाँ पे आपको प्रिंट सर्टिफिकेट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। साथ में अगर मैं प्रिंट के भी ऑप्शन बताऊं तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, या तो आप केवल सर्टिफिकेट को प्रिंट कर सकते हैं, इसके अलावा अगर आप एनेक्सचर को भी प्रिंट करना चाहते हैं तो ये सेकंड ऑप्शन दिया गया है। और एनेक्सचर के अंदर कुछ नहीं होता, आपने जो एप्लीकेशन फिलअप करी होती है उसी की पूरी की पूरी जो है डिटेल के अंदर डिटेल्स आती है, तो यानी तीन से चार पेज का ये प्रिंट होता है। बाकी अगर आप सर्टिफिकेट का ही प्रिंट लेना चाहते हैं तो एक से दो पेज के अंदर ये खत्म हो जाता है। और साथ में हर सर्टिफिकेट के ऊपर एक क्यूआर कोड भी मेंशन होता है, जिसको स्कैन करके यहाँ पे कोई भी सर्टिफिकेट को सिंपली तरीके से वेरीफाई भी किया जा सकता है। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट से कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए और उद्यम रजिस्ट्रेशन कंसल्टेंसी के लिए सपोर्ट के लिए इस ऐप को चेकआउट करना मत भूलिएगा। Thank you guys, thank you very much.